हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का कोलकाता बनाम हैदराबाद के इस बड़े मुकाबले में। होगा the Eden Gardens in Kolkata. किसने बोला डबल हेडर का प्रीव्यू नहीं आएगा? मैंने ही बोला था, बट रात भर वो मिडनाइट ऑयल जला के ये प्रीव्यू आपके लिए पैदा किया वहां से। कल में भी एक ही प्रीव्यू आया, बट यस कोशिश वही थी पूरी एंड पूरी हुई है वो कोशिश। तो ईडन गार्डन्स में ये मुकाबला, इंश्योर आप लाइक बटन हिट करें एंड बेल आइकन जरूर हिट करेगा। वीडियो एंड तक देखिए एंड एंड तक वीडियो देख के पसंद आया तो कमेंट एंड शेयर जरूर करेगा। Win prediction Kolkata Knight Riders for this game. मुझे लग रहा है कि होम कंडीशंस उनको ज्यादा फेवर करनी चाहिए यहाँ पे। रिमेंबर द इन्वेस्टमेंट रूल्स आपको ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ। Small leagues on MyMaster11 एक बड़ा गिव अवे एक लाख का, जल्दी ज्वाइन करिए। ऐप का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड Exchange22 पे आपको मिल रहा है रुपीज हंड्रेड रियल कैश। तो किसकी इंतजार कर रहे हो, जल्दी साइन अप करो। और चल रहा है एक बहुत बड़ा series leader board on MyMaster11, जहां पे आप ज्वाइन कर सकते हैं, जीत सकते हैं बड़े बड़े प्राइजेस। आपको सिंपली क्या करना है, खाली ग्रैंड लीग ज्वाइन करनी है। उनकी फोर्टी सेवन रुपीज की ग्रैंड लीग है एंड आप जीत सकते हो up to two lakhs in first prize, plus ये बड़ी बड़ी गाड़ी अगर आप कंसिस्टेंटली ज्वाइन करते हैं वो league in every game and up to twenty five teams बना सकते हो, बोनस भी यूज कर सकते हो। कैसे मिलेगा बोनस? जैसे आप साइन अप करोगे हमारे लिंक के साथ। Join us at the rate Fantasy Cricket Pro on Twitter and Telegram. Final teams and updates आपको वहीं पे मिल जाएगी एंड दोनों के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। लिंक से ही जुड़िए ताकि आप फेक चैनल पे ना जुड़े। हमारा ना कोई पेड है ना कोई प्राइम है। उसके अलावा अगर आपने लाइक नहीं किया अभी के अभी लाइक कर लीजिए। अब चलते हैं वेदर रिपोर्ट की तरफ। कुछ स्कैटर थंडरस्टॉर्म्स है बट रेन के चांसेस काफी कम, तो उस हिसाब से ज्यादा टेंशन की जरूरत नहीं। बट अगर थोड़ी सी रेन वहां दिख जाती है तो पेसर्स को मे बी थोड़ी मदद मिल जाए एंड स्पिनर्स को वैसे जो स्लोनेस मिलती है वो ट्रैक से मे बी बॉल थोड़ी स्किड ऑन कर जाए, तो वो कंडीशंस का थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। थोड़ा सा मैं जल्दी जा रहा हूँ इस प्रीव्यू में क्योंकि मुझे पता है आप में से कई लोग ये प्रीव्यू पहले मैच के स्टार्ट के बाद देख रहे होंगे, तो I know time कम होगा, तो इसलिए एकदम पॉइंट टू पॉइंट रखेंगे इस प्रीव्यू को। पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो रिसेंट आईपीएल की बात की जाए काफी अच्छा पेस एंड बाउंस देखा हमने इस ट्रैक पे, बट लास्ट वर्ल्ड कप में हमने देखा कि वो स्लो नेचर वापस आ गया। अगर आपको वो ऑस्ट्रेलिया साउथ अफ्रीका वाला सेमीफाइनल याद है, क्या क्लोज सेमीफाइनल था, दोनों गेम्स के स्पिनर्स एकदम से गेम में आ गए थे। तो लाइव पिच रिपोर्ट देखना बहुत जरूरी होगा इस मुकाबले के लिए क्योंकि that will dictate कि किस तरीके का नेचर होगा इस ट्रैक का। केकेआर एंड एसआरएच की प्लेइंग इलेवन की बात की जाए तो Gurbaz, Iyer, Nitish Rana, Shreyas Iyer, Rinku Singh, Andre Russell, Sunil Narine, Mitchell Starc, Harshit Rana, Varun Chakravarthy and Suyash Sharma to sort out the attack. SRH की बात की जाए, ट्रेविस हेड मुझे लग रहा है यहाँ पे खेलेंगे, Mayank Agarwal, Rahul Tripathi, Aiden Markram, Heinrich Klaasen, Abhishek Sharma यहाँ पे खेल सकते हैं, अब्दुल समद खेल सकते हैं, शाहबाज अहमद। तो इंटरेस्टिंग होगा इस स्लॉट में कौन आएगा। वॉशिंगटन सुंदर, पैट कमिंस हो सकता है, मार्को यानसन भी खेले in place of one of the other foreigners, Bhuvneshwar Kumar, Natarajan and Umran Malik या मयंक मार्कंडे। अब ये एक बहुत बड़ा हिंट होगा आपके लिए, अगर यहाँ पे मयंक मार्कंडे खेलते हैं स्लॉट में आपको एक और हिंट मिल जाएगा कि मे बी पिच थोड़ी सी स्लो है, वाइल अगर पेस एंड बाउंस है तो उमरान मलिक इस स्लॉट में खेलेंगे।
तो ये हुई एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन की बात। अब चलते हैं सीधा केकेआर की टीम की तरफ। तो we start here with Rahmanullah Gurbaz, opening batter, keeper. इनका रिकॉर्ड्स काफी एवरेज है, दोनों इनिंग्स में बिलो 25 एवरेज करते हैं, दोनों पे क्रॉस है, वहां पे पिच डिपेंड करता है कैसे टाइप का ट्रैक है, फॉर्म इनके साथ है नहीं, तो अभी के लिए इन्हें बैक करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। SRH के सामने दो मैच में है शून्य रन, एंड एट कोलकाता ठीक ठाक एवरेज, तीस रन का एवरेज इनका। बट हमें पता है कि SRH में कुछ एकदम ऐसे पेसर्स हैं जो एकदम लाइन एंड लेंथ पे फोकस करते हैं, तो इन्हें मुश्किल आते हो सकती है। Venkatesh Iyer five matches just thirty eight run, यहाँ पे I don't know thirty eight का एवरेज क्यों लिखा हुआ है, यहाँ पे 38 रन है तो उसे इग्नोर कीजिए। At Kolkata 11 matches 248 run, 28 average and तीन विकेट, तो ठीक ठाक नंबर्स है। मैं कहूंगा अगर बॉलिंग ऑप्शन ये बनते हैं आपके लिए, समझिए आपको लग रहा है फिफ्थ सिक्स बॉलर होंगे टीम के, तो आप लेके जा सकते हैं, बट क्योंकि आजकल इम्पैक्ट प्लेयर आ गया वो मौका भी प्रीटी मच चला जाता है। हेंस मेरे हिसाब से ये एवरेज पिक ही बन के रह जाएंगे इस मुकाबले में। नीतीश राणा 15 मैचेस 537 रन 35 की एवरेज SRH के सामने अच्छा किया। एंड एट कोलकाता 22 मैचेस 638 रन 32 का एवरेज एंड चार विकेट भी ले चुके हैं। थोड़ा सा स्पिन होगा ट्रैक में तो मे बी थोड़ी बॉलिंग भी कर जाए। ये ऑफ स्पिनर है, मीडियम पेसर नहीं है, वो एक एरर है, उसे इग्नोर कीजिए। ऊपर लिखा हुआ है आरओएस मतलब राइट आर्म ऑफ स्पिनर। अब चलते हैं आगे की तरफ। Shreyas Iyer middle order batter, 15 matches 421 run and 32 का एवरेज वर्सेस SRH। एट कोलकाता थोड़ा एवरेज नंबर है, सिर्फ 29 का यहाँ पे ये एवरेज रखते हैं, बट मेरे हिसाब से इनके लिए एक बड़ा सीजन होगा। मेरे player to watch out for हैं ये इस season. Weak again short ball, but अगर पिच थोड़ी सी स्लो है, ये स्पिन के किंग है, स्पिन बहुत अच्छा खेलते हैं, तो इस बात का ध्यान रखिए। रिंकू सिंह, इनकी हम क्या ही बात करें, फोर मैचेस 46 का एवरेज वर्सेस हैदराबाद एंड कोलकाता में 50 का एवरेज। किस तरीके की बैटिंग कर रहे हैं, हर शॉट है इनके पास। कभी कभार आप सरप्राइज बाउंसर से थोड़ा इन्हें वो चकमा दे सकते हैं, बट उसके अलावा स्पिन भी अच्छा खेलते हैं, क्या ही बैटिंग कर रहे हैं। इनके लिए मैं एक ही चीज कह सकता हूँ कि मे बी बैटिंग कम मिले अगर टॉप ऑर्डर में स्टार्ट अच्छी हो, बट उसके अलावा इस इंसान को छोड़ना बहुत ही ज्यादा मुश्किल। Andre Russell of course KKR के one of the top players हैं, वर्सेस SRH 21 का एवरेज रखते हैं, बट 17 विकेट भी लिए हैं। एट कोलकाता भी 32 विकेट्स 32 का एवरेज, तो ठीक ठाक नंबर्स यहाँ पे। ऐसे टाइप के प्लेयर है, 20 रन और एक विकेट दे दिया तो आपका काम वहीं पे हो जाता है। हेंस इन्हें छोड़ना बहुत ज्यादा मुश्किल आपके लिए, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी चॉइस बन के आते हैं। सुनील नारायण, इनके साथ प्रॉब्लम क्या है आजकल, ये एकदम डिफेंसिव बॉलिंग करते हैं, इनके विकेट टेकिंग अपॉर्चुनिटीज बहुत कम हो जाते हैं। उस कारण आप SRH के सामने भी देखिए तो 23 मैचेस में सिर्फ 15 विकेट्स, प्लस इनकी जो बैटिंग है वो भी एकदम डिक्लाइन कर चुकी है आजकल, इनसे हम कुछ खास पारियां देखते नहीं, तो हेंस मेरे हिसाब से एक ठीक चॉइस नहीं है। एंड यहाँ पे भी वापस पेसर लिखा हुआ है, ये हम टेकअप करेंगे हमारी एडिटिंग टीम के साथ जो मैं खुद हूँ, क्योंकि ये प्रीव्यू थोड़ा जल्दी टर्न आउट किया गया, हेंस वहां पे वो नीचे वाले डिस्क्रिप्शन मिस हो गए।
फिर चलते हैं मिचेल स्टार्क की तरफ। ऑल फेस पेसर है, तीन मैचेस में तीन wickets and at Kolkata in T twenties one match one wicket. Of course data बहुत नहीं है बट बहुत ही dangerous bowler, most expensive player of the season, player to watch out for, but देखते हैं कैसे करता है। I am not too sure कि मिचेल स्टार्क, पैट कमिंस, आपने बहुत पैसे तो खर्च कर दिए इन पे, बट कैसे खेलेंगे that will be interesting to watch. Harshit Rana एक मैच में एक विकेट वर्सेस एसआरएच एंड चार मैच में चार विकेट एट कोलकाता। ठीक ठाक चॉइस है। एसआरएच बैटर्स के सामने भी ठीक ठाक मैचअप्स रखते हैं, हंड्रेड के बिलो स्ट्राइक करते हैं एसआरएच के बैटर्स, इवन दो थर्टी फोर्टी बॉल्स का ही वहां पे सैंपल साइज है। फिर चलें आगे की तरफ, सुयश शर्मा एक मैच में zero wicket versus SRH and at Kolkata seven matches five wickets, but अगर कोलकाता में वो स्लो डेक आया वापस तो इनका काम वहां पे बिल्कुल भारी हो जाएगा। हेंस इन पे पूरी तरीके से आप ध्यान रखिए, स्पेशली जब ये सेकंड बॉलिंग करते हैं, ये और वरुण चक्रवर्ती जब ये सेकंड बॉलिंग करते हैं और भी डेंजरस हो जाते हैं, फिर बैटर्स इन्हें खेल के नहीं निकाल सकते, स्पेशली इन अ चेज आपको इनके ऊपर अटैक करना ही पड़ेगा। एंड जब आप ऐसे बॉलर्स पर अटैक करोगे तब वो अपने सबसे डेंजरस लेवल पे पहुंच जाएंगे। एट कोलकाता वरुण के एट मैच में ग्यारह विकेट, तो काफी अच्छे नंबर यहाँ पे। सिर्फ फ्लैटर ट्रैक्स पे ना ज्यादा तकलीफें होती है, तो अगर ये पिच रिपोर्ट आती है कि फ्लैट ट्रैक है एंड अच्छी ट्रैक फॉर बैटिंग है, फिर आप इन दोनों को नहीं ले जा सकते, फिर प्रॉब्ली एक को ही ले जाओगे एंड फर्स्ट बॉलिंग में मे बी दोनों को छोड़ भी सकते हो। अब चलते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ। इनके बारे में क्या ही करें, ट्रेविस हेड एंड uh, कम बात किया जाए उतना अच्छा, काफी परेशान किया हमें in the last World Cup final and ज्यादा डेटा नहीं, इतना आईपीएल खेले नहीं, काफी समय हो गया इन्हें खेल के, but of course dangerous player consider कर सकते हो अगर अच्छी ट्रैक फॉर बैटिंग हो। मयंक अग्रवाल रिसेंट फॉर्म कुछ खास नहीं, वर्सेस KKR 20 का एवरेज, एट कोलकाता भी 20 का ही एवरेज, तो वो हिसाब से थोड़े से कंसर्न्स है, बट एक पावर प्ले कैपिटलाइजर है, आके एकदम अटैक करते हैं स्टार्ट में, पंच अच्छा खेलते हैं, स्क्वायर कट्स अच्छे खेलते हैं, तो गुड बैटिंग ट्रैक में वर्थ कंसिडरिंग। अब चलते हैं राहुल त्रिपाठी की तरफ। ये 2022 तक एक रेवलेशन थे, हर जगह ये बॉल मार पाते, पेस के सामने भी शॉट, स्पिन के सामने भी शॉट्स, 31 का average versus KKR at Kolkata 38 का एवरेज, बट प्रॉब्लम क्या है लास्ट ईयर वर्सेस पेस इनका एवरेज सिर्फ 12 का था, एक के बाद एक खराब शॉट, खराब डिसमिसल। सो लेट्स सी कि कैसा अप्रोच रहता है इनका इस साल and that will dictate many things. But मुझे लग रहा है कि जिस टाइप के मैचअप्स हैं इनके एंड मे बी पिच भी इनके हिसाब की अगर एक स्लो ट्रैक भी होती है, आई थिंक इनका काम बन सकता है। मेरे लिए more than a form pick ये गट फील पिक है एंड एक्स KKR भी है। एडन मार्करम की बात की जाए वर्सेस KKR 52 का एवरेज एंड एट कोलकाता 150 मार चुके हैं ये पहले लास्ट ईयर, अगर आपको याद है हैरी ब्रूक के साथ जब वो पारी खेली थी। काफी टैलेंटेड प्लेयर है, चेजिंग कभी कभार ठीक ठाक नहीं कर पाते, बट उसके अलावा I think quite a good player and with off spin ये आपको अच्छी खासी कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। हेनरिक क्लासेन की बात की जाए तो ये काफी पुराने रिकॉर्ड्स है, आप रिसेंट फॉर्म इनका देखिए, one of the best in the world है। कोई भी टाइप की पिच हो, स्पिन को भी अच्छा खेलते हैं, पेस को तो बहुत ही अच्छा खेलते हैं।
तो ये नंबर्स पे मैं ज्यादा वेटेज नहीं दूंगा एज ये इनके काफी पुराने आईपीएल के नंबर्स हैं। सो I don't think इस पे इतना टेंशन आपको लेना चाहिए। मेरे लिए तो एक टिक टिक पिक। अभिषेक शर्मा वैसे तो ओपनिंग बैटर हैं, बट अब लग रहा है कि मे बी मिडिल ऑर्डर में आ जाए, अनलेस ये ट्रेविस हेड को नहीं खिला के इनको ओपनिंग कराएं। मिडिल ओपनिंग आते हैं तो इनकी अपॉर्चुनिटी वैल्यू बहुत बढ़ जाती है, करंटली कम है क्योंकि मिडिल में ये थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं। सो let's see क्या रोल मिलता है इन्हें, वही सब कुछ डिक्टेट करेगा फॉर अभिषेक शर्मा। वॉशिंगटन सुंदर की बात की जाए तो बहुत ही इफेक्टिव ऑफ स्पिनर। इनके साथ प्रॉब्लम क्या है, थोड़ा डिफेंसिवली डालते हैं तो वो हिसाब से विकेट्स इन्हें ज्यादा मिलते नहीं, and may be second bowling में जब अंडर प्रेशर थोड़ा ज्यादा इफेक्टिव हो सकते हैं, बट डेटा वो चीज नहीं दिखता, दिखाती। डेटा के हिसाब से दोनों इनिंग्स में काफी कम विकेट्स ही लेकर जाते हैं। At Kolkata 3 match 3 wickets versus KKR 8 match 7 wickets, totally एक पिच बेस्ड कॉल रहेगा इनके साथ। पैट कमिंस की बात की जाए, एक और इंसान जो जिन्होंने हमें काफी परेशान किया of late, 3 match 2 wickets at Kolkata and versus KKR 2 matches 2 wickets, so not too much data to talk about. Hit the deck kind of bowler है, यहाँ पे अगर वो बाउंस वाली ट्रैक है तो मे बी इनका काम बन पाए, बट एल्स जब स्लो ट्रैक्स है तो ऐसे बॉलर्स का उतना इफेक्टिव होना एटलीस्ट मैं तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। बाकी आपको लग रहा है कि प्राइस टैग से हिसाब के हिसाब से लेकर चले तो लेकर जा सकते हो। भुवनेश्वर कुमार बहुत अच्छे numbers versus KKR 27 matches 32 wickets and at Kolkata भी 12 मैचेस में 15 विकेट्स, एंड इनके मैचअप्स भी बहुत सारे अच्छे मैचअप्स हैं, मैं आगे डिस्कस करूंगा मैचअप्स वाले सेक्शन में। जब स्विंग होती है तो ऑफकोर्स थोड़े ज्यादा इफेक्टिव हो जाते हैं, ये पिच से मे बी कुछ खास ना मिले, बट जो फॉर्म है अच्छा है एंड जो मैचअप्स है सामने वाले टीम के, I think may be इनका काम बन सकता है। नटराजन ये ऐसे टाइप के बॉलर है, डेथ स्पेशलिस्ट है, यॉर्कर स्पेशलिस्ट है, पहले बॉलिंग करेंगे तो मैं इन पे थोड़ा ज्यादा फोकस करूंगा। वर्सेस केकेआर ठीक ठाक नंबर, 7 मैच में 11 विकेट्स, बट बहुत सारे रन भी खाए साथ साथ में इनके सामने। एंड एट कोलकाता एक मैच में 1 विकेट। फर्स्ट बॉलिंग में डेफिनेटली मेरी टीम में रहेंगे, मुस्तफिजुर टाइप का रोल ये प्ले कर सकते हैं। Umran Malik 4 matches 6 wickets versus KKR. Second innings में जब अंडर प्रेशर ये आते हैं सिक्स सेवंथ ओवर के बाद, तो तब अंडर प्रेशर इनको मारना उतना आसान नहीं होता, बट प्रॉब्लम क्या है इनके साथ कि बैटर से ज्यादा इनकी एक्यूरेसी एक कंसर्न है। वाइड, नो बॉल्स, ये सब से इनका जो फ्लो रिदम है वो खराब हो जाता है, फिर ये फुल टॉस डालने लग जाते हैं। But of course recent form कुछ खास नहीं रहा है, बट I think मैं बैक करूंगा अगर ये सेकंड बॉलिंग करेंगे, मे बी कुछ टीम्स में इन्हें लिया जाए। तो ये हुई हमारी आज की दोनों टीम्स की बात। इंश्योर आप इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड में पार्टिसिपेट करें। आज लास्ट डे है डिपॉजिट ऑफर का भी ऑन MyMaster11, आपको मिल रहा है अप टू 6% रियल कैश, तो डिपॉजिट करिए। स्मॉल लीग की एंट्री फी भी कम है बाकी सारे लीडिंग ऐप से, तो ensure you deposit right away. App का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एंड आपको मिल जाएगा इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड में पार्टिसिपेट करने का भी मौका। तो किसके लिए रखो, जल्दी से पार्टिसिपेट करो।
एंड अब चलते हैं Exchange22 के लीडर बोर्ड की तरफ, जहां पे एक और बहुत सारे प्राइजेस। तो दोनों ऐप्स पे साइन अप करिए अभी के अभी। यहाँ पे आप बाय या सेल कर सकते हो अपने प्लेयर्स एंड सिंपली वैसे ही प्रॉफिट कमा सकते हो। यहाँ पे ना टीडीएस है ना जीएसटी। मैचअप्स की बात की जाए तो एडन मार्करम वर्सेस वरुण या चक्रवर्ती, यहाँ पे 67 और 36 अच्छे नंबर्स हैं एंड स्ट्राइक रेट भी काफी अच्छा। श्रेयस अय्यर आउट हुए भुवनेश्वर कुमार को 3 बार, वाइल वेंकटेश अय्यर अगर मार्को यानसन खेलते हैं यहाँ भी 3 बार आउट हुए हैं, तो अगर मार्को खेलते हैं तो वेंकटेश फिर एटलीस्ट ये डेटा के हिसाब से, एंड फर्स्ट इनिंग्स में भी रिकॉर्ड कुछ खास नहीं। Mayank Agarwal versus Andre Russell 22 of 24 and 3 wickets में भी आप देख लो आंड्रे रसेल एक दो ओवर पावर प्ले में भी करने आ जाए। अब चलते हैं हमारी आज की बेस टीम की तरफ। तो बेस टीम के पहले आपको दिख रहा है बड़ा सा फ्री कॉन्टेस्ट ऑलरेडी लाइव है, तो दो टीम्स के साथ अभी के अभी ज्वाइन करिए। अब चलते हैं आज की टीम की तरफ। कीपिंग सेक्शन में सिंपल चॉइस है हेनरिक क्लासेन, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं। बैटिंग सेक्शन में श्रेयस अय्यर, रिंकू सिंह दोनों ही टॉप चॉइसेस बन के आएंगे। बाकी चॉइसेस मैं फिल करूंगा अपने ऑलराउंडर्स एंड बॉलर्स के बाद। तो ऑलराउंडर्स में Andre Russell and Aiden Markram होंगे टॉप चॉइसेस। मार्को यानसन अगर खेलते हैं डेफिनेटली मेरे टीम में होंगे, वाइल वनिंदु हसरंगा अगर खेलते हैं सेकंड बॉलिंग करते हैं तो डेफिनेटली मेरी टीम में रहेंगे, स्पेशली अगर स्लो ट्रैक हुआ। अ, Sunil Narine while bowling second अभी के लिए इनके साथ ऑप्ट नहीं कर रहा हूँ। बॉलिंग की बात की जाए तो मिचेल स्टार्क मेरे लिए एक स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक, भुवनेश्वर कुमार के भी नंबर्स अच्छे हैं तो मैं उनके साथ ऑप्ट करूंगा यहाँ पे। सुयश शर्मा अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं तो टीम में रहेंगे, अभी के लिए इन्हें स्लॉट इन करके जा रहा हूं मैं यहाँ पे। तो ये जो 8 पिक्स हैं आई थिंक काफी ज्यादा स्ट्रांग हो सकते हैं इस मुकाबले में। उसके अलावा बात करें बाकी की चॉइसेस की तो बैटिंग में अगर ट्रेविस हेड खेलते हैं एंड अच्छी बैटिंग पिच है तो डेफिनेटली उनके साथ भी ऑप्ट किया जाएगा। एंड राहुल त्रिपाठी जैसे मैंने कहा इनका इम्पैक्ट बड़ा हो सकता है इस गेम में। तो ये मेरी 10 पिक्स, 11 पिक हम डिसाइड करेंगे पोस्ट द टॉस। या तो होंगे वरुण चक्रवर्ती या हो सकते हैं Pat Cummins, totally based on the pitch and on the toss. And captain vice captain की बात की जाए तो थोड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड अभी के लिए Andre Russell if bowling first and Aiden Markram batting first. अगर उसका उल्टा हो जाता है तो सीवीसी भी वहां पे मैं इन्वर्ट कर दूंगा। तो ये हुई अभी के लिए हमारी टीम। उसके अलावा जो भी चेंजेस होंगे बता दूंगा after the toss on Telegram. Telegram का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, एंड आप में से बहुत लोग सिर्फ यही चीज देखने के लिए वीडियो आते हो तो बिल्कुल लाइक जरूर करिए एंड कमेंट जरूर करिए। अब चलते हैं हमारे आज के ग्रैंड लीग ऑप्शंस की तरफ। ग्रैंड लीग ऑप्शंस की बात की जाए, low select dark horse picks Thangarasu Natarajan bowling first बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव हो सकते हैं यहाँ पे। Suyash Sharma specially when bowling second, Pat Cummins एक हाई सिलेक्ट ड्रॉपलेस बॉम्ब जैसे उनके नंबर्स है, जैसे अब तक आईपीएल का परफॉर्मेंस रहा है उनका। And GLCVC choices batting first bowling second Rinku and Markram, and batting second bowling first Starc and Shreyas Iyer. दोनों सिचुएशंस में रसेल एंड एनरिक क्लासेन है टॉप चॉइसेस। तो ये रहा हमारा आज का प्रीव्यू। आई होप आप सबको मजा आया हो एंड जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Remember to join us on Telegram at the rate Fantasy Cric Pro. Like comment and share जरूर करिएगा। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support.